नमस्कार ट्रेडर्स, फेड मीटिंग से पहले मार्केट में एक दोबारा भूचाल आपको देखने को मिल सकता है। मार्केट में ढोल बज तो रहा है, बाजार ऊपर जाएगा ऊपर जाएगा, बट अगर आप चार्ट, डेली चार्ट ध्यान से देखें, बाजार में कोई भी वॉल्यूम नहीं है। It's like a telling a tale without an audience. अब समझने की बात यह है, बाजार कहाँ तक ऊपर जाएगा और कहाँ से रिवर्स होगा। ऐसे ही निफ्टी में दिखाई दे रहा है, ऐसे ही बैंक निफ्टी में यहाँ से आपको देखने को चार्ट्स पे मिल रहा है। ऑप्शन डेटा के बेसिस पे भी डिस्कस करेंगे, बट उससे पहले समझें बाजार में ये जो एक नीचे से वॉल्यूम, अगर आप ध्यान से देखें, बिल्कुल भी वॉल्यूम स्पाइक देखने को नहीं मिल रहा। पुराना आप वॉल्यूम अगर उठा के देखो, पुराना बार, बहुत कम वॉल्यूम बाजार में दिखाई दे रहा है। इस वीडियो में अगर आप ध्यान से देखें, दो घंटे का चार्ट, इस चार्ट पे निफ्टी का चार्ट लगा हुआ है और यहाँ से अगर आप देखो bearish flag kind of pattern देखने का मिल रहा है। अब यहाँ से अगर मैं इस टाइप से ऐसे लगा दूं इसे, तो एक ये फ्लैग सा बन जाएगा। जब भी इस फ्लैग का या आपको इस कोन का ब्रेकआउट होगा तो नीचे की तरफ दोबारा चलना स्टार्ट हो सकता है, तो इस पे भी आपको निगाह बना के रखनी होगी हायर टाइम फ्रेम पे। बात करें 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम की, कल के लिए मार्केट किस डायरेक्शन में चलता हुआ दिखाई दे सकता है यहाँ से। अब देखो यहाँ पे बाजार में किस तरीके से ये एक ये लो लगा बाजार में, ये लो लगाने के बाद बाजार ने प्रीवियस डे अपना हाई ब्रेक करा कहीं ना कहीं, और हाई ब्रेक करके ऊपर निकला और अपने हाई के आसपास ही बाजार क्लोज हो गया। हाई के आसपास बाजार क्लोज होना एक मार्केट के लिए बुलिश साइन है, बट इसका मतलब ये नहीं बाजार मान लो ऊपर खुल गया फिर नीचे आ गया तो फायदा क्या हुआ। तो मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग हो जाती है बाजार की तो कहाँ बेचना है। कल के लिए क्रूशियल लेवल बता रहा हूं, आप नोट कर लीजिए, अहम लेवल उन्नीस दो सौ पैंतीस से उन्नीस दो सौ पचास, ये बाजार के लिए एक रिवर्सल जोन बाजार में हो सकता है। अगर आप देखो पहले भी बाजार में इसी जगह के आसपास से एक ब्रेकआउट हुआ था हायर टाइम फ्रेम पे। अब ये जो हायर टाइम फ्रेम है ये ज्यादा रिलायबल ज्यादा होता है। अब देखो यहाँ पे इस जगह एक ब्रेकआउट हुआ उन्नीस तीन सौ छियालीस, एक लेवल मैंने इसलिए यहाँ पे लगा रखा है। इस जगह देखो एक इस जगह पॉज लिया बाजार, फिर यहाँ से गिरा तो एक लेवल यहाँ लगा रखा उन्नीस दो सौ चालीस रुपए के आसपास, और एक जहां पे बाजार ने क्लोजिंग दी है वहां पे भी एक मैंने लेवल लगा रखा है। तो बाजार अगर फ्लैट ओपनिंग हो रही है, फ्लैट ओपनिंग होके हाई ब्रेक कर रहा है बाजार आज का, तो दोबारा आप खरीदारी करके चल सकते हैं अगर आपको वहां पे बुलिश प्राइस एक्शन मिल रहा है तो आप ट्रेड करेंगे। ऊपर की तरफ लेवल्स ये यहाँ तक के मिल जाएंगे, उन्नीस दो सौ चालीस रुपए का लेवल आपको देखने का मौका मिल सकता है। तो फर्स्ट लेवल तो यही रहेगा उन्नीस दो सौ पैंतीस चालीस के आसपास का, और ये लेवल भी अगर होल्ड कर देता है तो बाजार ऊपर की तरफ उन्नीस तीन सौ तीस और उन्नीस चार सौ बीस रुपए की तरफ निकलता हुआ दिखाई देगा। बट कल के लिए एक अहम लेवल उन्नीस दो सौ पैंतीस और उन्नीस तीन सौ तीस है, जहां से मार्केट में रिवर्सल आपको मिल सकता है। आप ये देखो, एक रिवर्सल ये मिला, मार्केट में एक फॉल आया, यहाँ पॉज लिया, इस जगह एक सप्लाई जोन यहाँ बैठा हुआ है, फिर एक फॉल आपको देखने का मौका मिला। तो उन्नीस दो सौ चालीस के आसपास से एक रिवर्सल मिल सकता है बाजार में। तो इस लेवल पे निगाह बना के रखें। बाजार अगर गैप अप ओपनिंग हो रही है, बाजार में लगभग सौ पॉइंट की गैप अप ओपनिंग हो रही है इस जगह के आसपास, फिर दोबारा लो काट के नीचे उतर रहा है तो पुट साइड एंट्री प्लान की जा सकती है। बट यहाँ पे कोई भी बाय और सेल की रिकमेंडेशन नहीं है, आप अपने विवेक के अनुसार ट्रेड करें। जो आपको समझ में आता है सीख के ट्रेड करेंगे तो बड़ा पैसा बनेगा। नीचे की तरफ लेवल मिल सकता है उन्नीस एक सौ पचास, उन्नीस हजार अस्सी, nineteen thousand one fifty, nineteen thousand eighty, और इसके भी नीचे फिर एक सपोर्ट नाइनटीन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के आसपास का मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बाजार अगर थोड़ा सा गैप डाउन ओपनिंग होके इस तरीके से बुलिश प्राइस एक्शन बना के ऊपर निकल रहा है तो भी ट्रेड प्लान कर सकते हैं नाइनटीन थाउजेंड एटी रुपीज के ऊपर। यहाँ पे अगर बुलिश प्राइस एक्शन मिल रहा है नाइनटीन थाउजेंड एट्टी से नाइनटीन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव की रेंज में, ये जो रेंज है इस रेंज में, या फिर इस जगह से घूम रहा है नाइनटीन थाउजेंड एट्टी के आसपास से घूम रहा है तो भी कॉल साइड एंट्री आप प्लान कर सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ पे देखो एक अच्छा सपोर्ट है बाजार में, यहाँ सपोर्ट था, फिर ये एक ब्रेकआउट हुआ, रेसिस्टेंस बन गया, दोबारा बाजार ने इस, इसी जगह से बाउंस लिया तो दोबारा यहाँ से नाइनटीन थाउजेंड एट्टी से बाउंस लेता हुआ आपको दिखाई दे सकता है। ऊपर की तरफ लेवल आपको मिल जाएंगे नाइनटीन थाउजेंड वन फिफ्टी और नाइनटीन थाउजेंड टू फोर्टी रुपीज के लेवल, और इसके भी ऊपर मैंने लेवल आपको बता दिए। तो संभल के ट्रेड करेंगे तो बड़ा पैसा बनेगा बाजार में। मंदी कहाँ करें, मंदी जो ओवरऑल दिखाई दे रही है, अगर आपको स्कैल्पिंग करनी है बाजार में, देखो अगर बाजार फ्लैट ओपन हो रहा है और इसी रेंज से उतरता हुआ आपको दिखाई दे तो भी इस रेंज में आप स्कैल्पिंग कर सकते हो। यहाँ पे आप पुट साइड एंट्री अगर बनाओगे तो। अदरवाइज बड़ी मंदी जो दिखाई दे रही है वो इन लेवल्स के नीचे आप मुझे दिखाई दे रही है। एक यहाँ पे आप देखो टाइम स्पेंड करके ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर इस जगह एक रेंज बनी हुई है नाइनटीन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव से नाइनटीन थाउजेंड एट्टी रुपीज के, नाइनटीन थाउजेंड एट्टी रुपीज के लेवल तक। जब तक बाजार इस रेंज को नहीं काटता, आप देखो ऊपर आके नीचे आया, फिर इस लेवल को काटा, इसने ब्रेक करा, होल्ड करा, होल्ड करा, होल्ड करा, फिर ब्रेक करा, फिर दोबारा काटा। तो नाइनटीन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव के नीचे अगर उतर जाता है तो एक सेलिंग प्रेशर बाजार में दोबारा दिखा सकता है, जो बाजार को नीचे की तरफ eighteen thousand nine hundred, eighteen thousand eight fifty की रुपीस की तरफ धकेल सकता है। तो मंदी जो बाजार में दिखाई दे रही है, एक जो सपोर्ट अगर ब्रेक करता हुआ दिखाई दे नाइनटीन थाउजेंड ट्वेंटी फाइव रुपीस का लेवल, तो बाजार में नीचे की तरफ लेवल्स बन सकते हैं।
अभी फिलहाल के लिए बाजार में अगर आपको मंदी प्ले करनी है तो एक रेसिस्टेंस ये नजर आ रहा है। अगर इतना बड़ा गैप अप खुल जाता है या फिर यहाँ भी खुल जाता है तो यहाँ भी आप एक बार को प्लान करके चल सकते हैं। अब बात करें बैंक निफ्टी की, बट उससे पहले एक बार निफ्टी की ऑप्शन चेन और देख लेते हैं। निफ्टी की ऑप्शन चेन के बेसिस पे हमें क्या नजर आ रहा है। निफ्टी की ऑप्शन चेन का ग्राफ अगर आप देखें, overall call writing put writing के अकॉर्डिंग देखें, पुट राइटिंग ज्यादा है, बुलिश सिग्नल बनता हुआ नजर आ रहा है। एक सपोर्ट 19,000 पे सपोर्ट खड़ा हुआ है और बाजार ने जो क्लोजिंग दी है 19,140 की रुपीस के आसपास की क्लोजिंग दी है, यानी कि यहाँ कहीं बाजार ने क्लोजिंग दी है। ऊपर की तरफ रेसिस्टेंस 19,200 पे नजर आ रहा है ऑप्शन के बेसिस पे, यानी कि 60 पॉइंट ऊपर रेसिस्टेंस है और नीचे की तरफ सपोर्ट नजर आ रहा है 19,050 रुपीस के आसपास। तो आपको ये पता चल रही है पिक्चर, बाजार में 100 पॉइंट नीचे सपोर्ट है और 60 पॉइंट ऊपर रेसिस्टेंस है टोटल ओआई के बेसिस पे। अब टोटल ओआई के बेसिस पे लग रहा है तो इसके साथ आप टेक्निकल मिक्स कर सकते हो। बाकी आप अपनी स्टडी करोगे तो बड़ा पैसा बनेगा। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल पे नहीं हुए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब बात करें बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी के चार्ट्स के स्टडी करने से पहले एक बार ऑप्शन चेन का अगर डेटा देखें, पुट राइटिंग यहाँ भी ज्यादा हो रखी है, कॉल राइटिंग कम है, डबल से ज्यादा है कहीं ना कहीं ओवरऑल, इसलिए बाय सिग्नल जनरेट होता हुआ नजर आया है। 43,040 रुपीज के आसपास बैंक निफ्टी ने क्लोजिंग दी है। 43,040 रुपीज बाजार में कहाँ बन रहा है? ये बाजार में जो बन रहा है 43,040 लगभग यहाँ पे बनता हुआ नजर आ रहा है। इस जगह यहाँ पे क्लोजिंग बाजार ने दी है। ऊपर की तरफ रेसिस्टेंस देखो तो 160 पॉइंट ऊपर रेसिस्टेंस मुझे यहाँ पे नजर आ रहा है 43,200 पे। सपोर्ट की बात करें, यहाँ पे एक सपोर्ट नजर आ रहा है क्योंकि यहाँ पे पुट राइटिंग ज्यादा है, यहाँ पे थोड़ा इतना ज्यादा गैप नहीं है। इस जगह अगर आप देखो पुट राइटर ज्यादा बैठे हुए हैं बयालीस आठ सौ रुपए के आसपास। तो समझने की बात यह है बयालीस आठ सौ और तिरालीस दो सौ दो लेवल यहाँ पे नजर निकल के आ रहे हैं। अब इसी लेवल्स को हम टेक्निकल के साथ मिक्स करके देखते हैं, टेक्निकल के बेसिस पे हमें क्या पिक्चर नजर आ रही है। यह है बैंक निफ्टी का 15 मिनट का चार्ट और जो ऑप्शन के लेवल्स हैं उस पे भी एक बार मैं हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर देता हूं ताकि आप, आप लेवल मैच कर पाओ प्रॉपर तरीके से। ऊपर की तरफ लेवल तिरालीस दो सौ का था, अभी आपने चेक किया तिरालीस दो सौ कहाँ बनेगा, तिरालीस दो सौ इस जगह बाजार में बनेगा कहीं ना कहीं। 43,073 की क्लोजिंग दी है बाजार ने, यहाँ कहीं बनता हुआ नजर आएगा तिरालीस दो सौ। बयालीस आठ सौ की बात करें, बयालीस आठ सौ बाजार में यहाँ बनता हुआ नजर आएगा इस जगह। तो इसी के आसपास मैंने कुछ लाइंस भी ड्रॉ कर रखी हैं, अगर आप ध्यान से देखें एक लाइन ये ड्रॉ कर रखी है, ये हाई ब्रेक हुआ, ये 850 पे है और 800 का लेवल नीचे बन रहा है सपोर्ट। तो यहाँ पे हमें एक पिक्चर क्लियर हो रही है, बयालीस आठ सौ एक सपोर्ट की तरह वर्क कर रहा है जहाँ पे पुट राइटर्स बैठे हुए हैं, पुट राइटर बैठे हुए हैं। ये लेवल तोड़ा तो एक बड़ा मोमेंटम आपको कैप्चर करने का नीचे की तरफ मौका मिल सकता है। ऊपर की तरफ तिरालीस दो सौ एक रेसिस्टेंस है, ये ब्रेक हुआ तो ऊपर की तरफ बहुत तेजी से भागता हुआ बाजार नजर आ सकता है कहीं ना कहीं।
तो बाजार में किस टाइप से आपको सेटअप खेलना चाहिए। अब देखो यहाँ पे एक हाई ये लगा हुआ है, बाजार ने ये ब्रेक किया, ब्रेक करके ऊपर निकला, फिर इसी के आसपास का सपोर्ट लेके उठाया बाजार। कल के लिए अगर आप देखो बाजार में दोबारा अगर सेलिंग प्रेशर बनता है बाजार में तो एक बार को दोबारा यहाँ से सपोर्ट लेके उठ सकता है, क्योंकि आपको पता है बयालीस आठ सौ पे हैवी पुट राइटिंग हो रखी है और बयालीस आठ सौ पचास एक लेवल यहाँ पे भी मैंने ड्रॉ कर रखा है टेक्निकल के बेसिस पे। यहाँ से फॉल आया, फॉल आया, फिर सपोर्ट लिया, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे इस रेंज में अगर मान लो बाजार नीचे उतरता है, यहाँ पे बुलिश प्राइस एक्शन आपको मिल जाता है तो कॉल साइड एंट्री प्लान कर सकते हैं अगर आपको बुलिश प्राइस एक्शन मिल रहा है। ऊपर की तरफ लेवल आपको मिल जाएंगे forty three thousand seventy, forty three thousand two eighty और ये लेवल भी अगर होल्ड करके बाजार ऊपर निकल जाता है तो forty three thousand seven hundred rupees की एक रेंज ऊपर की तरफ निकल के आ रही है, जहां से एक बड़ा फॉल भी आपको मिला था। इसके अलावा अगर आप ध्यान से देखें बाजार में मंदी की लेवल्स की बात करें, मंदी कहाँ प्ले करनी चाहिए, बयालीस आठ सौ पे जो एक ऑप्शन के बेसिस पे सपोर्ट है, इसके नीचे अगर प्राइस एक्शन मिल रहा है, ये लेवल भी तोड़ता है तो पुट साइड एंट्री प्लान करेंगे तो बेटर रहेगा। जो सपोर्ट है बाजार के लिए वहां पे अगर आपको बियरिश प्राइस एक्शन मिलता है तभी ट्रेड करें। नीचे की तरफ फर्स्ट लेवल forty two thousand six fifty और ये लेवल भी तोड़ता है तो बाजार बहुत तेजी से फिर दोबारा खिसकता हुआ नजर आ सकता है। बयालीस छह सौ अगर तोड़ दिया, एक सपोर्ट है, यहाँ से उठा भी है पॉज लेके, एक बाजार ने रैली दिखाई, पॉज लिया, फिर एक रैली दिखाई। बयालीस छह सौ पचास एक सपोर्ट है बाजार के लिए फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पे, forty two thousand six fifty और उसके बाद forty two thousand two fifty rupees का एक सपोर्ट यहाँ पे नजर बाजार में आ रहा है नीचे की तरफ। तो बाजार में आपको अगर आपको प्रॉपर तरीके से प्लानिंग करके ट्रेड करेंगे तो पैसा बनेगा बाजार में। अभी आप देखो यहाँ पे तेजी कहाँ करें, अगर मान लो ये हाई ब्रेक करके ऊपर की तरफ ऐसे निकलता हुआ नजर आए, फ्लैट ओपनिंग होके ऊपर क्रॉस होता हुआ नजर आए तो भी कॉल साइड एंट्री प्लान की जा सकती है अगर आपको बुलिश प्राइस एक्शन मिल रहा है। ऊपर की तरफ लेवल तो फर्स्ट लेवल यही बन जाएगा, forty three thousand seventy three पे क्लोजिंग आई है, forty three thousand two hundred rupees का एक फर्स्ट लेवल बनेगा जो ऑप्शन का डेटा के बेसिस पे है। उसके बाद तिरालीस दो सौ अस्सी जो लेवल यहाँ पे मैंने लगा रखा है, दो सौ अस्सी, दो सौ पिचासी ये लेवल बनेंगे। दो सौ पिचासी भी बाजार होल्ड कर देता तो ऊपर की तरफ भागेगा। अगर बाजार बहुत बड़ा गैप अप ओपनिंग दे दे और दोबारा लो काट के नीचे उतरे और यहाँ पे आपको बियरिश प्राइस एक्शन मिल जाए तो पुट साइड एंट्री प्लान कर सकते हैं। फर्स्ट लेवल दोबारा बाजार में निकल के आ जाएगा तिरालीस हजार पचास रुपए का, तो बाजार बढ़ता हुआ नजर आएगा तिरालीस हजार पचास और बयालीस आठ सौ पचास की तरफ मिल सकता है। तो एक अहम क्रूशियल लेवल तिरालीस हजार दो सौ ऑप्शन के बेसिस पे, टेक्निकल के बेसिस पे दो सौ पिचासी रुपए का लेवल यहाँ पे निकल के आ रहा है। ठीक है, तो इन लेवल्स पे निगाह बना के रखें। आपको क्या लगता है मार्केट कल को किस डायरेक्शन में जाएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जो लोग समझ के ट्रेड करना चाहते हैं आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। चैनल पे नहीं हुए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching this video.
It's not a game. It's a rage thing.